Better than spending my day with you.
So guys आप देख सकते हो पर्पल पे चल रही है मानसून मेनिया सेल जो कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ जुलाई को मैंने बताया था ना, बहुत बड़ी वाली सेल आने वाली है तो वो आ गई है। कुछ भी शॉपिंग करना है तो ये राइट टाइम है। यहाँ पर आपको बायोटिक के प्रोडक्ट्स में मिल रहा है buy two get one wow पे मिल रहा है आपको अप टू फोर्टी परसेंट off. आपको यहाँ पर बॉडी शॉप के प्रोडक्ट मिल रहे हैं, फेस शॉप के मिल रहे हैं, एम कैफीन पे आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल रहा है। ऑल्सो यहाँ पर मानसून बजट स्टोर है जिसमें आप अपने बजट के अकॉर्डिंग शॉपिंग करते हैं। तो बहुत ही ईजी है एंड बहुत ही बढ़िया वाली सेल आई है, ज़रूर शॉपिंग करिए। फेस शॉप पे आपको फ्लैट टेन परसेंट ऑफ मिल रहा है जो कि बहुत ही इंसेन है। तो बिल्कुल भी इस टाइम को गवाइए नहीं, जाइए और पर्पल पे शॉपिंग करिए और प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। ऑल्सो सारे प्रोडक्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो चेक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हे गाइस, welcome और welcome back to my channel ABHIKSHA. Hope you all are doing well. So आज मैं आप लोगों के साथ सावन का मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ। अगर अच्छा लगता है तो मेक श्योर इसको लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एल्प गुडनेस का Green Tea टोनर जो कि बहुत ही अच्छा है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं और ये आपके पोर्स को मिनिमाइज़ भी करता है। Next I am using L'Oreal Paris का रिवाइटल लिफ्ट, ये माइक्रो एसेंस है जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट है। मैं इसको मॉर्निंग में भी यूज़ करती हूँ और नाइट में भी यूज़ करती हूँ। ये आपकी स्किन को अंदर से रेडिएंट बनाता है, ग्लोई बनाता है एंड क्योंकि बहुत ही लिक्विड फार्मूला है तो ये आपकी स्किन में बहुत ही जल्दी से चला जाता है। सो, ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट है, मतलब मैंने इसको काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ, मुझे बहुत पसंद है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँ यहाँ पर अपना फेवरेट मॉइस्चराइज़र न्यूट्रीडर्म। बहुत टाइम से मैंने इसको यूज़ नहीं किया था तो मैंने सोचा कि यार हाँ मैं अब दोबारा से इसको यूज़ करूँगी क्योंकि मैं और भी चीज़ें ट्राई कर रही थी, बट ये बहुत अच्छा है। ये आपकी स्किन को ग्लोई बना देता है एंड बहुत अच्छे से आपकी पूरी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं रहेगी आपके फेस पे। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर पर्पल का My Base Friend Primer जो कि इनका शायद न्यू लॉन्च है और बहुत ही अच्छा है गाइस, ट्रस्ट मी, बहुत ही बढ़िया। थोड़ा सा ये ना वैसा जेल बेस है बट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आपके थोड़ा सा ही आप लोगे लेकिन आपके पूरे फेस को ये कवर कर लेगा एंड बहुत अच्छे से आपके फेस पे एक लेयर लगा देता है, तो मुझे ये काफ़ी पसंद आया। प्राइमर लगाने से ना आपका जो मेकअप होता है वो आपकी स्किन के अंदर नहीं जाता है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि आपकी जो स्किन है वो बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगी। तो ये मुझे दो तीन चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, इसलिए मैं प्राइमर को ज़रूर यूज़ करती हूँ एंड बढ़िया है। पर्पल के न्यू लॉन्चेस सारे अच्छे हैं, I think purple पे सेल भी चल रही है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर फाउंडेशन जो कि है एस क्यू का, और इसका जो शेड है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मेरी स्किन टोन से स्किन टोन से एकदम ही मैच करता है ये, तो बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हो, आपको लगेगा ही नहीं मैंने कुछ अलग लगाया अपनी स्किन से। लोग कहते हैं कंसीलर को एक शेड लाइटर लगाना चाहिए, बट मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि मैं सेम ही लगाऊँ, या बहुत अगर है तो माइनर सा डिफरेंस हो, because मैं बहुत ही नेचुरल मेकअप लुक हमेशा क्रिएट करती हूँ आप लोगों के लिए। आप लोगों को तभी लगता है कि मैं कुछ अलग नहीं करती, अलग नहीं लगती, इसलिए क्योंकि मैं बहुत ही नेचुरल मेकअप करना पसंद करती हूँ, जिससे कि वो दिन में भी अच्छा लगे। ऐसा ना हो कि दिन में मैं कहीं निकल के जाऊँ तो लोग हंसे मेरे ऊपर।
नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर ब्यूटी ब्लेंडर और मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर दे रही हूँ। बहुत ही बढ़िया फुल कवरेज कंसीलर है ये। आपकी स्किन में इतने अच्छे से आप देख लो मिक्स हो जा रहा है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने एक कुछ अलग सा प्रोडक्ट अपने फेस पे लगाया है। मतलब बहुत ही अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर को बहुत ज़्यादा मेहनत आपको नहीं करनी पड़ेगी, बहुत ही ईजिली ये अच्छे से हो जा रहा है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये। कंसीलर के लिए मेरे दो तीन फेवरेट हैं, तो वैसे तो मेरा ज़्यादातर फेवरेट मेबलिन का फिट मी ही है, वो मेरा ऑल टाइम, बट मैंने ये ट्राई किया, ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर पर्पल का फाउंडेशन और इसको मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ, बट मैं अभी तो लाइक मैं वॉइस ओवर बाद में दे रही हूँ। इतना बढ़िया फाउंडेशन है, आई थिंक अब ये मेरा फेवरेट होने वाला है because ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। आप अभी देखोगे इतना प्यारा कवरेज दे रहा है, इतना प्यारा कवरेज दे रहा है कि मैं आपको क्या बताऊँ। फाउंडेशन की मैं कभी भी फ़ैन नहीं रही हूँ, बट पर्पल का फाउंडेशन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। एंड हाँ, मेक श्योर आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करें बिकॉज़ ये सारे प्रोडक्ट जो हैं और इनका जो शेड नंबर है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वहाँ पर आपको सारा शेड मेरा, अगर आपका जो स्किन टोन है वो मेरे जैसा है तो आपको डेफिनेटली चेक करना चाहिए डिस्क्रिप्शन, बिकॉज़ वहाँ पर जो मेरा शेड नंबर है वो मेंशन है, तो आप उसके अकॉर्डिंग ख़रीद सकते हो। तो आप देख सकते हो कितना प्यारा लाइक फुल कवरेज दे रहा है। थोड़ा सा लगता है ना स्टार्टिंग में ज़्यादा हो गया, बट फाउंडेशन को सेटल डाउन होने में थोड़ा सा टाइम लगता है और फिर वो आपकी स्किन के साथ एकदम मिक्स, बहुत ही प्यारा। मतलब मैं इसको देख रही हूँ तो मुझे इतना अच्छा लग रहा है, बट जब मैं यूज़ कर रही थी मुझे और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। बहुत ही प्यारा फाउंडेशन है। एंड पर्पल के आई थिंक मुझे ऑलमोस्ट सारी चीज़ें पसंद हैं, स्पेशली पर्पल का जो लिप क्रेयॉन है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। पर्पल के लिपस्टिक्स बहुत अच्छी हैं, अच्छी खासी सेल चल रही है, चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो आप देख सकते हो कितना प्यारा कवरेज दिया है इस फाउंडेशन ने, बहुत ही खूबसूरत सा कवरेज दिया है, सब कुछ अच्छे से कवर कर लिया है। मुझे दोबारा से इसके ऊपर कंसीलर लगाने की कोई नीड नहीं है। एंड वैसे भी ये सावन का मेकअप लुक है तो बहुत ज़्यादा मैंने लेयर पे लेयर नहीं लगाई है, तो बहुत ही इसको मिनिमल रखा है। नेक्स्ट मैं इसको यहाँ पर मोडा का कॉम्पैक्ट, इसको मैं अपने फाउंडेशन को सेट करने के लिए, ताकि बिल्कुल भी कहीं लाइंस ना बढ़े, बिल्कुल भी केकी ना लगे मेरा फाउंडेशन, तो बहुत ही हल्के हल्के से मैं इसको लगा रही हूँ। एंड मैं भी मेकअप सीख रही हूँ, बट uh, आप लोगों को बहुत अच्छा लगता है मेरा मेकअप वीडियो, तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेके आती हूँ। एंड मुझे सीरियसली बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के लिए वीडियो बनाने में। कोई भी मेकअप सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट डाउन ज़रूर करिएगा, मैं सबके कमेंट पढ़ती हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग जिस तरीके से कमेंट्स करते हैं। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँ यहाँ पर Glam 21 का मेकअप सेटिंग स्प्रे। ये I don't know मुझे किसी ने भेजा था, एग्जैक्टली uh, मुझे पता नहीं, बट इसका भी लिंक अगर पॉसिबल होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अच्छा है, तो मैं पहले कॉम्पैक्ट के बाद मैंने सेटिंग स्प्रे अच्छे से कर लिया है ताकि जो मेरा फाउंडेशन है, जो मेरा बेस है वो अच्छे से सेटल हो जाए। और अब इसके ऊपर मैं जो भी लगाऊँ। अब मैं यूज़ कर रही हूँ आईब्रो किट, वो है वेट एंड वाइल्ड की। तो मैंने अभी अपने आईब्रोज़ को ठीक नहीं करवाया है, बट ये लुक मुझे क्रिएट करना था तो मैंने ऐसे ही कर लिया है। तो बहुत ज़्यादा लाइक शार्प नहीं लगेंगी मेरी आईब्रोज़, बट हाँ मैंने कोशिश की है कि वो लाइक अच्छी लगे मेकअप के साथ। सो, अच्छी आईब्रो किट है और अफोर्डेबल रेंज की भी है, बट इससे भी अफोर्डेबल रेंज की आईब्रो किट अवेलेबल हैं। ये वाली भी लेकिन अच्छी, इसमें आपको तीन शेड मिल रहे हैं, इसमें ब्राउन है, ब्लैक है एंड एक थोड़ा वाइट सा है। तो आप क्या जो भी आईब्रो का शेड है वो इसमें मिल जाएगा आपको। ब्राउन या ब्लैक ही होता है और ब्राउन में भी वो डार्क वाला शेड है, बहुत लाइट वाला नहीं है, तो बिल्कुल भी आर्टिफिशियल लुक नहीं देगा। और स्पूली की हेल्प से मैंने इसे ब्रश आउट कर लिया। अब मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर रूट कॉस्मेटिक का टोक्यो आई शेडो पैलेट और इसमें से मैं अपनी स्किन टोन के नियरेस्ट जो कलर दिया था मैंने वो पिक किया है और मैं इसे अच्छे से पूरी आईलिड पे प्लेस करूँगी। मैं आई शेडो हमेशा बहुत ही सिंपल बताती हूँ because मुझे पता है कि आई शेडो में आप बहुत अगर अच्छे प्रो आर्टिस्ट नहीं हो तो आपको दिक्कत होगी, तो इसलिए मैं बहुत हमेशा सिंपल वाला आई शेडो बताती हूँ। तो कोई भी कलर लेके आपको पूरी आईलिड पे प्लेस करना है जो कि आपकी स्किन टोन का नियरेस्ट हो। और उसके बाद मैंने यहाँ पर लिपस्टिक को यूज़ किया है जो कि एस क्यू की है एंड इसका जो शेड नंबर है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बट एक गलती मैंने कर दी, मैंने दोनों साइड पहले प्लेस कर दिया, अब मैं इसको ब्रश की हेल्प से अच्छे से मिक्स करूँगी। तो इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई because वो ना थोड़ी देर में सूख जाती है तो तब वो अच्छे से ब्लेंड नहीं होती है। तो ये आप ध्यान रखिएगा और नेक्स्ट टाइम मैं भी ध्यान रखूँगी। आपको पहले एक लिपस्टिक को प्लेस करना है एक आइज़ पे, उसके बाद आपको उसको ब्लेंड आउट करना है, देन आपको दूसरी आँख के लिए जाना है। तो बट ये मेरा फिर भी अच्छे से ब्लेंड आउट हो गया तो मैं काफ़ी खुश थी because अगर ये ब्लेंड आउट नहीं होता तो बहुत ही ज़्यादा हॉरिबल लगता। तो आपको इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। Blending is very important, specially जब आप आई शेडो की बात करो तो बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है, बिल्कुल भी हार्श एजेस नहीं दिखनी चाहिए। एंड क्योंकि हमने Liquid Lipstick ली है तो थोड़ी सी हार्श एजेस दिखेंगी ही। एस क्यू की लिपस्टिक बहुत जल्दी ड्राई हो जाती हैं, आप लिप्स पे लगाते हो तो भी ड्राई हो जाती हैं, बट ये बहुत अच्छी होती है, इनका पिगमेंटेशन बहुत अच्छा होता है, बहुत पिगमेंटेड होती हैं, तो ये सबसे अच्छी चीज़ है इसमें। और अब मैं यहाँ पर आप देख सकते हो एक मोव कलर ले रही हूँ, मोव जैसा कलर है, और इसको मैं जो मेरी लिपस्टिक की हार्श लाइन है वहाँ पर प्लेस करूँगी क्रीज पर अपनी, ताकि जो कलर है वो बहुत ही ब्लेंड आउट लगे, एक में ही लगे, ऐसा ना लगे कि मैंने यहाँ पर कुछ और लगा लिया, ऊपर कुछ और लगा लिया। तो पूरे आई शेडो को एक ही में ब्लेंड आउट दिखाने के लिए मुझे यहाँ पर ये वाला कलर क्रीज पर सेट करना पड़ा, जिससे कि बहुत ही ब्लेंड आउट लगे। हाँ, नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर एक ग्लिटरी सा शेड और इसको मैं अपनी पूरी आईलिड पे प्लेस करूँगी बिकॉज़ सावन का लुक है और मैंने ग्रीन साड़ी पहननी है, रेड ब्लाउज़ पहनना है, तो जो आपका आई कलर है वो बहुत ही ज़्यादा पॉप होके आना चाहिए, तभी अच्छा लगेगा। और थोड़ी सी ना रेडनेस रहती है, रेड के साथ ग्लिटर रहता है तो और भी सुंदर लगता है।
एंड ये मेरा पहला सावन नहीं है, ये मेरा दूसरा सावन है। हाँ, दूसरा सावन है। और किसका किसका पहला सावन है प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब मैं यहाँ पर फॉल्सीज अप्लाई कर रही हूँ। आप लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट की थी कि दीदी प्लीज़ आप दिखाना इस बार जब भी अप्लाई करना, तो ये मैंने आप लोगों के लिए इस बार रिकॉर्ड कर लिया है कि आप लोग देख लो। एंड प्रॉब्लम होती है फॉल्सीज लगाने में, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, बहुत ईजी भी नहीं होता है, बट हाँ इतनी प्रॉब्लम भी नहीं होती है, लग जाती है आराम से। मेक श्योर जब भी आप उन पर ग्लू लगाओ तो आप उनको थोड़ी देर के लिए ड्राई होने दो। जैसे वो सूखती है ना वो चिपचिपी हो जाती हैं, तो बहुत ही जल्दी से स्टिक कर जाएंगी आपकी आईलिड पे। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँ यहाँ पर पर्पल का आईलाइनर, जो कि उनका न्यू लॉन्च ही है और अच्छा आईलाइनर है। इसकी जो आगे की ना वो ब्रश होता है, ब्रश ना काफ़ी हार्ड है, तो ये काफ़ी इजी होगा बिगिनर्स के लिए, because brush ना कहीं भी घूम जाता है, बट ये इतना हार्ड है, इसको आप जहाँ जिस तरफ जिस डायरेक्शन में घुमाओगे वो उधर ही जाएगा, तो काफ़ी ईजी हो जाता है इससे लगाना। बट I think इसमें क्वांटिटी कम है, मुझे लग रहा था काफ़ी कम क्वांटिटी है, अब पता नहीं, हो सकता है मुझे ही ऐसा लग रहा हो। तो मैं दोनों साइड आईलाइनर को लगा लूँगी और थोड़ा सा मैंने विंग वाला ड्रॉ किया है because थोड़ा सा आइज़ हाईलाइट होती हैं तो अच्छा लगता है। और सावन का लुक है, सावन में सजना किसको नहीं पसंद है, सभी को सजना पसंद है। एंड ये जो ब्लाउज़ मैंने पहना है ये शीन का है। आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियो में भी पूछा था जो मैंने अमेज़ोन साड़ी हॉल किया था, सो ये शीन का है, अनफॉर्चुनेटली शीन का है और आप कुछ नहीं कर सकते इसमें, सो मैं इसका लिंक आपको नहीं दे सकती। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर पर्पल का मस्कारा, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इससे मेरी जो फॉल सीज हैं और जो मेरी रियल लैशेज़ हैं उन दोनों को मैं अच्छे से मर्ज कर लूँगी एक में। और मेक श्योर कि आप अपनी लोअर लैशेज़ को भी ज़रूर अच्छे से मस्कारा लगा लें ताकि वो भी ज़्यादा अच्छी लगें। अब मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर एस क्यू की वही सेम लिपस्टिक और मैं इसको एज अ ब्लश यूज़ करने वाली हूँ। आज मैंने लिपस्टिक का काफ़ी यूज़ कर लिया है और मुझे आज पता चला कि वाकई में बहुत अच्छा लगता है यार ये। अभी आपको लग रहा है थोड़ा ज़्यादा है, बट इसको जितना ज़्यादा आप ब्लेंड करोगे वो उतना ज़्यादा सुंदर कलर देगा। आप देख सकते हो इतने अच्छे से ब्लेंड हो गया कि मेरे फेस पे बहुत थोड़ा सा बचा। अब मैं ये वेट एंड वाइल्ड का कॉन्टोर पैलेट यूज़ कर रही हूँ और इसमें से मैं थोड़ा सा कॉन्टोर करूँगी because जब आप ब्लश लगाते हो तो कॉन्टोर बहुत ज़रूरी होता है, तभी आपके चीक ना थोड़े से अलग से लगते हैं, उभर के आते हैं, तो ये बहुत ज़रूरी होता है। और काफ़ी अच्छा है, पाउडर कॉन्टोर है तो ईजी लगता है, मुझे ज़्यादा ईजी लगता है। बिगिनर्स के लिए आई थिंक पाउडर कॉन्टोर सबसे बेस्ट होता है। सो मैं इसको अपनी जॉ लाइन पे भी अच्छे से लगा ले रही हूँ, फोरहेड पे भी, ताकि मेरे फेस को एक अच्छा सा डायमेंशन मिल जाए। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर हाइलाइटर, जो कि है एस क्यू का, एंड मुझे बहुत पसंद है, स्पेशली इसकी पैकेजिंग तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, आप लोग एक बार ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा प्यारा है और अच्छा ऐसा है, बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा ग्लो नहीं देता, मैं ये कहूँगी। आप देख सकते हो मैंने कितना लगाया है और इसमें ये बहुत ही सटल सा ग्लो दे रहा है, बहुत ज़्यादा अलग सा भी नहीं लग रहा है कि आपका फेस अलग सा लगेगा। डे के लिए बहुत ही बेस्ट हाईलाइटर है।
अगर आपका स्किन टोन मेरे जैसा है तो ये हाइलाइटर बहुत ही प्यारा लगेगा आपके ऊपर। I just hope कि आपको मेरा ये वाला लुक पसंद आएगा। बहुत सारे लोगों को लगता है कि सेम लुक है, सेम लुक है, बट हर लुक में उतनी ही मेहनत लगती है। सो, अगर ये लुक अच्छा लगता है तो प्लीज़ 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 लाइक करिएगा यार। और इसके अंदर प्रेस अच्छे से स्प्रे करूँगी, वही सेम मेकअप सेटिंग स्प्रे, और इसके बाद मैं काजल लगाऊंगी। मैं हमेशा स्प्रे करने के बाद ही काजल लगाती हूँ, तो फिर इसके बाद मैं अपना काजल लगाऊंगी जो कि पर्पल का है। एस क्यू के बाद मुझे कोई काजल अगर पसंद आया है तो वो पर्पल का ही है। सभी प्रोडक्ट्स का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लीज़ चेकआउट करना मत भूलिएगा। इसके बाद मैं यूज़ करूँ यहाँ पर अपनी Lakme 9 To 5 के लिपस्टिक, जो कि बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंने अपनी जो टॉप 5 रेड लिपस्टिक्स का वीडियो बनाया था उसमें मैंने ये लिपस्टिक दिखाई थी और मुझे बहुत पसंद है गाइस, सीरियसली बहुत पसंद है। बहुत ही सुंदर सा कलर है, अभी आप देखना बहुत सुंदर लगेगा। एंड सावन में रेड और ग्रीन इन दो कलर के अलावा तो दिमाग में कुछ आता ही नहीं है, because आपकी रेड बिंदी, रेड सिंदूर, रेड लिपस्टिक, ये सारी चीज़ें और ग्रीन साड़ी तो बहुत ही लाइक डेडली कॉम्बिनेशन होता है। अब नेक्स्ट मैं बिंदी लगा ले रही हूँ। बिंदी मुझसे एक बार में लगी नहीं, आज पहली बार ऐसा हुआ मैंने तीन जगह इसको सेट किया है। और अब मैं अच्छे से अपने अच्छे हेयर को कॉम्ब कर लूँगी और अब मैं इसमें हेयर स्टाइल बनाऊँगी। हेयर स्टाइल बहुत सिंपल सी है। सावन में थोड़ा लगता है कि जूड़ा बना लो, गजरा वजरा लगा लो, तो इसीलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं बन बनाऊँगी। तो मैं अपनी बहन से बीच बीच में बात भी कर रही थी, वो मुझे बता रही थी। एक्चुअली उसने मुझे बताया कि तुम्हारी आई लैशेज़ पे कुछ लगा हुआ है, बट मुझे ना एक्चुअली कैमरा दूर था तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या लगा है, क्या लगा है, क्या लगा है। मैं भी देख रही थी बट मुझे आ, समझ में नहीं आ रहा था। तो वो थोड़ा सा ना हाइलाइटर गलती से लग गया था और वो मुझे एंड तक समझ में नहीं आया कि हाइलाइटर लगा हुआ है। तो मैंने अपने बालों को कुछ ऐसे करके पिन अप कर लिया है। बहुत ही ईजी हेयर स्टाइल है एंड सबके ऊपर अच्छी लगती है, स्पेशली जिनका गोल सा चेहरा है उनके ऊपर तो बहुत ही सुंदर सी लगती है। तो ये हेयर स्टाइल मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इनमें आप बस इसको ऐसे पिन अप करके पूरे बालों को खोल सकते हो, आप चाहो तो इसको पीछे अच्छा सा बन बना सकते हो और आप चाहो तो चोटी भी कर सकते हो। तो बहुत सारे ऑप्शन हैं आपको इस हेयर स्टाइल के बाद। और मैं साइड से थोड़े से बाल निकाल ले रही हूँ ताकि थोड़ा सा ज़्यादा सुंदर लगे, लटे वटे निकाल के। एंड अब मैं जो पीछे बचे हुए बाल हैं इनका बन बना लूँगी। बन बनाने के लिए मैंने एक रबर बैंड की हेल्प से इनको सिक्योर कर लिया है। सिंपली मैंने बस उनको घुमा के उसी के अंदर बन बना लिया है, because उसके ऊपर मैं नेट वाली जो वो जाली आती है जूड़े की वो मैं लगाने वाली हूँ, मैं लेके आई थी और उसकी वजह से ना काफ़ी ईजी हो जाता है, फिर पता नहीं चलता अंदर क्या मैस है। तो मैंने ये लगा ली और इससे भी थोड़ा टाइट हो जाता है आपका बाल। और अब मैं ऊपर से ये वाले गजरे लगा लूँगी प्लास्टिक वाले, तो ये काफ़ी अच्छे होते हैं, कभी ख़राब नहीं होते because ये फूल वाले नहीं हैं। तो ये है मेरा फाइनल लुक। अब मैं थोड़ा सा ज्वेलरी पहन लूँगी। तो इयररिंग्स जो हैं ये हैं ज्वेल गैलेक्सी के, इसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, आप देख सकते हो।
बहुत ही प्यारे झुमके हैं, इसमें कई कलर्स अवेलेबल हैं। ग्रीन भी था, रेड भी था, ब्लू भी था, तो आप अभी भी चाहो तो ले सकते हो, वहाँ पर अवेलेबल है और बहुत ही अफोर्डेबल रेंज के हैं और बहुत ही सुंदर लगते हैं, आपके पूरे लुक को कंप्लीट कर देते हैं। सो, ये है मेरा फाइनल लुक। अभी मेरे लाइक एक ट्विस्ट बाकी है, अभी मुझे फेक नेल्स लगाने हैं जो कि मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। आई जस्ट होप कि वो भी ठीक ठाक लग जाएँ। यहाँ पर मैंने सबसे ज़रूरी चीज़ कर ली है जिसके बिना सब कुछ अधूरा है, तो ये सबसे ज़रूरी स्टेप था। अ, मैंने अपनी मांग भर ली और अब मैं लगाऊंगी फेक नेल्स। मैं इतनी एक्साइटेड थी फ़र्स्ट टाइम के लिए और मैं लेके आई थी। तो ये है फेवी बॉन्ड और ये मैंने एक यूट्यूबर से ही सीखा है, मतलब उनको मैंने देखा लगाते हुए, मुझे काफ़ी अच्छा लगा तो मैं भी लेके आई। नाम आप लोगों को पता होगा। सो, ये मैं लगा रही हूँ और लग गई, पहली बार में लग गया, अच्छा लगा मुझे। बट आई डोंट थिंक कि मेरे ऊपर फेक नेल्स अच्छे लग रहे हैं बिकॉज uh, मेरे नेल्स uh, के हिसाब से ये काफ़ी बड़े हैं, तो मुझे थोड़े छोटे चाहिए। तो इस बार मैं मार्केट जाऊंगी तो मैं दूसरा लेके आऊँगी। तो ये थोड़े बड़े हो गए, हाँ ये थोड़े बड़े हो गए। आप लोग मुझे कमेंट डाउन करके बताना कि बहुत ज़्यादा बड़े लग रहे हैं मुझे, इवन डरावने लग रहे थे मुझे, तो बहुत ख़राब लग रहे थे। बट मैंने सोचा नहीं अब लगा लिए तो अब मैं निकालने नहीं वाली इसको, चलो ठीक है जैसे भी हुआ। सो ये है मेरी मम्मी की साड़ी, मैंने पहनी हुई है ग्रीन कलर की और ब्लाउज शीन का है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो मेक श्योर आप इसको लाइक ज़रूर करिएगा। Bye bye.
I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 I sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey hey yeah yeah I can.